नमस्कार, मैं हूं प्रफुल्ल और आप देख रहे हैं Sky News Global. गुरुवार को विपक्ष के तीन सांसद और सस्पेंड कर दिए गए, यानी निलंबित कर दिए गए। इनमें आम आदमी पार्टी के सांसद susheel gupta, संदीप पाठक और निर्दलीय सांसद अजीत कुमार शामिल हैं। अब तक लोकसभा और राज्यसभा में मिलकर 27 सांसदों को निलंबित किया जा चुका है। इनमें चार लोकसभा के और 23 राज्यसभा के सांसद हैं। इनका निलंबन क्यों हुआ, ये आपको आगे बात समझ में आ जाएगी। खैर, बहस किस बात पर होनी चाहिए, किस बात पर होती है, सवाल क्या पूछा जाना चाहिए, क्या पूछा जाता है, ये सब आप देखते हैं, सुनते हैं और जानते हैं। लेकिन बहस के ढेर या बहस की धार बदल दी जाती है, सवालों की तलवार बदल दी जाती है, तेवर का वार बदल दिया जाता है, गैर जरूरी बहस शुरू हो जाती है, आरोप प्रत्यारोप का खेल शुरू हो जाता है। संसद में नेता चीखने चिल्लाने लगते हैं, सदन की कार्रवाई को स्थगित करना पड़ जाता है, हाथापाई की नौबत आ जाती है। संसदीय कार्रवाई यानी संसदीय मर्यादा को पैरों तले ढेर कर दिया जाता है, पैरों तले कुचल दिया जाता है, संविधान को ताक पे रख दिया जाता है। लेकिन मजाल है असल मुद्दों पर बहस छेड़ दे कोई, जन सरोकार से संबंधित सवाल पूछ ले कोई, नहीं, ऐसा कतई नहीं होता है। बहस तो बस इस बात पे होनी चाहिए कि देश में इतनी बेरोजगारी क्यों है, असल मुद्दे ये हैं। बहस तो इस बात की होनी चाहिए कि आठ सालों में बाईस करोड़ नौकरी के लिए आवेदन आए, महज सात लाख लोगों को नौकरी मिली, आवेदन से आए पैसों का सरकार ने क्या किया, सवाल ये पूछा जाना चाहिए। देश में करोड़ों पद खाली क्यों है, सवाल ये पूछा जाना चाहिए। बहस इस पे होनी थी, बहस इस बात पे होनी चाहिए। एसएससी जीडी के छात्र हजारों किलोमीटर की दूरी तय कर पैदल दिल्ली की तरफ कूच किए हैं, दिल्ली आ रहे हैं, उनका भविष्य क्या होगा, सवाल ये होना चाहिए। महंगाई से दो चार होती जनता कैसे अपना जीवन यापन करेगी, बहस इस पे होनी चाहिए थी। बहस इस बात पे होनी चाहिए कि आखिर रोजमर्रा की जिंदगी में इस्तेमाल किए जाने वाले खाद्य पदार्थों पर जीएसटी क्यों लगाया गया। बहस इस बात पे होनी चाहिए देश की चरमराई अर्थव्यवस्था का जिम्मेदार कौन है। जबकि विपक्ष इस बात की लगातार मांग करता रहा, सत्ताधारी दल ने बार-बार यह दलील दी कि भारत की वित्त मंत्री अभी स्वस्थ नहीं है, जब वो ठीक होकर वापस आएंगी तो इस पर बहस होगी। जब nirmala sitharaman कोविड से ठीक होकर वापस आई तब तक बहस का धार बदल चुका था, बहस की धार बदल दी गई थी। कांग्रेस नेता अधीर रंजन ने राष्ट्रपति को राष्ट्रपत्नी कह दिया, बीजेपी ने इसे हाथों हाथ लिया और कोविड से या कोविड की मार झेल रही nirmala sitharaman भी इसमें कूद पड़ी।
बहस कुछ और मुद्दों पे होनी थी, लेकिन अब मुद्दे बदल गए। सदन में जमकर हंगामा किया गया। बीजेपी के बीजेपी ने कांग्रेस को महिला विरोधी, आदिवासी विरोधी करार दिया। एक नए हंगामे का जन्म हुआ, एक नए हंगामा उत्पन्न हो गया और नई बहस शुरू हो गई। रोजी रोटी, कपड़ा, मकान, शिक्षा, व्यापार, जीएसटी सबको धूल में या धूल में लपेट दिया गया, उस पे चादर डाल दिया गया। धीरे धीरे बात sonia gandhi तक आ गई। बीजेपी के नेता एक तरफ हो गए और कांग्रेस के नेता sonia gandhi के पीछे लामबंद हो गए और देश की असल समस्याएं क्या है हंगामे के बीच दम तोड़ती दिख रही है। अब असल समस्याएं क्या है, बेरोजगारी है, महंगाई है, भ्रष्टाचार है या क्या है, वो सब कुछ खत्म कर दिए गए। राष्ट्रपति draupadi murmu को लेकर कांग्रेस नेता adhir ranjan chaudhary के ओर से की गई अशोभनीय टिप्पणी के बाद मामला अपने जोरों पे है। हंगामे की शुरुआत तो हो ही चुकी कल, आज भी हंगामा कम नहीं हुआ। लोकसभा में उन्होंने कैसे कहा, लोकसभा में चौधरी की टिप्पणी को लेकर जमकर हंगामा तो हुआ ही हुआ। केंद्रीय मंत्री smriti irani शुक्रवार सुबह यानी आज राष्ट्रपति भवन पहुंच गई और वहां पे उनके साथ केंद्रीय मंत्री डॉक्टर महेंद्र मुंजपारा भी मौजूद थे। जॉन बराला उनके साथ भी मौजूद रहे, यानी एक और नेता थे। बताया गया कि मुर्मू के साथ smriti irani की मुलाकात के कुछ ही देर बाद केंद्रीय गृह मंत्री amit shah भी राष्ट्रपति से मिलने पहुंच गए। यानी adhir ranjan chaudhary ने राष्ट्रपति का अपमान जो किया था, अपमान का बदला बीजेपी चाह रही है कि sonia gandhi देश से माफी मांग ले तो अपमान का बदला लिया जा या समझा जाएगा, यानी बात बराबर हो जाएगी। लेकिन असल मुद्दे से भटकाकर हमें और आपको दूसरे मुद्दे पे ला दिया जाता है। असल समस्याएं क्या है, बहस संसद में किस मुद्दों पे होनी चाहिए, किन किन सवालों पे होनी चाहिए, वो हमारे और आपके जहन में ना आए, इसीलिए नए गैर जरूरी मुद्दे उत्पन्न कर दिए जाते हैं। तो खैर देखते रहिए और मजे लीजिए संसदीय कार्रवाई के और नए भारत की। असल मुद्दे से भटकाकर दूसरे गैर जरूरी मुद्दे आपके सामने परोसे जाएंगे और चीखते चिल्लाते नेताओं के चेहरे आपको दिखाए जाएंगे। देखते रहिए, मुस्कुराते रहिए और हंसी मजाक में बात को टालते रहिए और बने रहिए आप हमारे साथ। ऐसी ही खबरें आप तक हम भी लाते रहेंगे और आपको बताते रहेंगे।